अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Zoes World. Today I am back with another dress designing video, mother daughter dress designing idea. मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये जो ड्रेस मेरे पास है उसकी डिटेलिंग ये है। ये ड्रेस का स्टफ़ है प्लेन नेट में जो है ब्लू बेस के साथ, इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी है, बहुत ही अच्छी और काफ़ी नीट एम्ब्रॉयडरी है, सीक्वेंसेस और धागे का काम हुआ हुआ है इसके ऊपर। ये जो शर्ट है ये आपको डेढ़ मीटर के हिसाब से मिलेगी। मुझे मैंने ये डेढ़ मीटर के हिसाब से मिली थी और ये बड़े अर्ज़ में थी जिसको फ़ोल्ड करके शर्ट बननी थी और ऊपर से बाजू निकलने थे। लेकिन ये एक सिंपल इतनी शर्ट जितनी ये फ्रंट की लेंथ है ना, इतनी शर्ट या इससे थोड़ी लॉन्ग लेंथ में ये शर्ट का कपड़ा था सिंपल शर्ट में। मुझे ये लॉन्ग लेंथ में चाहिए था तो मैंने ये दो शर्ट्स ली थी और ये मैंने इस तरह से स्टिच की है कि इसकी बोट नेक बनाई है। स्लीव्स इसके इस तरह से हैं, ये नीचे से यहाँ तक यहाँ तक बंद है और फिर उसके बाद ये इसमें इतना कट है, इस लेंथ में ये स्लीव्स हैं यहाँ तक। ये नॉर्मल से लॉन्ग लेंथ है लेकिन इसका ये कट है यहाँ पे, जिसकी वजह से आपको ये जो है वो प्रॉब्लम नहीं करेगा। अगर इसके कट की बात करें तो मैंने इसको हाई लो लेंथ में कट किया है। जितना इस शर्ट का फ्लेयर था वो मैंने उसको पूरा फ्लेयर दे के इस तरह से बनाया है। फ्रंट से ये ऐसे है, आप अपने हिसाब के इस हिसाब से इसके लेंथ को एडजस्ट कर सकते हैं। जितनी मेरे लिए सूटेबल थी मैंने उतनी लेंथ में ये काट लिया है फ्रंट से, और बैक जो है मैंने अपनी फुल लेंथ में वो कट किया है। बैक इसकी मैं आपको दिखाऊं तो ये इसकी बैक है, ये इस तरह से इसकी बैक है एंड तक, और फ्रंट जो है इसकी वो ये ऐसे है। लो हाई स्टाइल में ये शर्ट है और ये ब्लैक क्यूलॉट्स के साथ या जिस तरह से भी आप इसको ब्लैक के साथ या ब्लू के साथ स्टाइलिंग करना चाहें आप कर सकते हैं। ये दो शर्ट्स थी तो इसमें से जो कपड़ा बचा था उससे मैंने ये एक और ड्रेस बनाया है अपनी बेटी का। ये इसकी कंप्लीट लुक है। ये टेल में फ़्रॉक है, बॉडी इसकी ये है। अपने हिसाब से आप अपने बच्चे की हाइट और विड्थ के अकॉर्डिंग जो है वो अपने टेलर से भी स्टिच करा सकते हैं। जो कपड़ा उसमें से बचा था उसकी ये सिंपल बॉडी है। मैंने इसमें से दो फ्रॉक्स बनाए थे और उसके बाद में मेरे पास कुछ कपड़ा एक्स्ट्रा बच गया था। ये इसकी बैक है। इसमें मैंने जो है वो फोर लेयर्स दी हैं नेट की। ब्लैक और ब्लू के कॉम्बिनेशन में था तो ये जो नीचे है ना वो फोर लेयर्स हैं। डबल लेयर में पहले ये नेट की आती है वन, फिर ब्लू में आएगी, फिर उसके बाद ये ब्लैक में फिर से एक और लेयर है, और जो फोर्थ लेयर है वो मैंने इस तरह से अटैच की है इस पर ऐसे। ये फुल एंड तक मैंने अटैच नहीं की कि फिर ज़्यादा कपड़ा चाहिए था इसके लिए और इससे इसमें वॉल्यूम भी आ रहा था। और नीचे जो मैंने बेस है वो सिल्क के कपड़े में ब्लू में दी है और इसकी जो ये सिलाई है इसमें मैंने प्रेस बुकरम को रख के तो फिर इसके एंड पे सिलाई जो है वो लगाई है ताकि इसको थोड़ी वर्थ मिले। बैक से अगर मैं आपको इसको दिखाऊं तो ये इसकी बैक की लुक है, टेल में है ये फ्रॉक। बैक से मैंने इसकी ये सीक्वेंस में बो बनाई है। पहले आप एक रेक्टेंगुलर पीस इसका कट करेंगे और फिर उसको सेंटर में बस इसके साथ कर देंगे टाई, तो आपकी एक बहुत अच्छी सी बो बन जाएगी। ये बनाई है और ये जो कपड़ा है ये डेढ़ मीटर की लेंथ में है। मैंने एक दुपट्टा लिया था जिसको सेंटर से मैंने कट किया और दोनों फ्रॉक्स की एंड पे जो टेल है वो बन गई थी। ये थोड़ा सा डिफरेंट है नेट से, उस वाली नेट में ग्लिटर था, इस वाली नेट में भी ग्लिटर है, लेकिन इसका ग्लिटर थोड़ा सा और टाइप का है। और इसके एंड पे इसको देने के लिए विड्थ जो वर्थ देने के लिए मैंने ये लेस अटैच की थी। ये फेदर लेस जो है ये तब काफ़ी फैशन में थी। और अगेन इसकी जो बेस है ना उस पर मैंने नेट के नीचे ब्लैक कपड़ा लगा के प्रेस बुकरम लगा के इसको स्टिच किया था और फिर लेस लगाई थी ताकि ये इकट्ठा ना हो, क्योंकि इसका इतना वॉल्यूम नहीं है तो इसकी वर्थ नहीं रहेगी। और यूँ मैंने प्लेट्स डाल के इस तरह से एंड तक इसका फ्लेयर ज़्यादा करने के लिए ये इस तरह से सिलाई लगाई लगी हुई है इसमें। ये इस तरह से मैंने ये ख़ुद से स्टिच किए हुए हैं दोनों ड्रेसेस। आई होप आपको इस आइडिया से थोड़ी हेल्प मिली होगी। अगर आपके पास भी कुछ इस तरह की फैंसी शर्ट्स हैं तो आप इससे अपना और अपनी बेटी का बना बनाना चाहें तो बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe to my channel. मैं जो पिक्चर्स हैं वो एंड पे अटैच कर दूँगी ज़ोया के और इशाल के पहने हुए कपड़ों की। Till then take care, thank you for watching and अल्लाह हाफिज़।